राजस्तार से खबरों के तरफ बढ़ेंगे, राजस्तान में सीयंट की चेहरे की तलास तेज हो गई पाटी की राश्टू अध्यव जेपिन अड़ा ने राजस्तान के लिए तीन परविक्षक नियूट किये उनका काम राजस्तान में विधायक से राश्शमारी कर दिल्ली आकर रिपोर्ट देना है राजस्तान में आने वाले अगले दो दिन भारी हलचल भरे हो सकते हैं क्योंकि इन दो दिनों में आलकमान ये तैकर सकता है कि प्रदेश का नया सीम कौन होगा क्योंकि इस कवायत की पहली सीड़ ही पार कर ली गई है पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष जेपी नड़ा ने बतोर अब्जरवर राजस्थान के लिए परिवक्षकों की न्यूक्ति कर दी रक्षा मंत्री राशुना सिंग राष्ट्री महासच्यू विनोत तावडी राजसबा सांसद सरोच पांडी की न्यूक्ति की गई है इस सभी तीन परिवक्षकों का काम विधायक दल की बैठक में शामिल होना और उनसे राष्शुमारी कर दिल्ली आकर रिपोर्ट देना होगा राजस्थान में बीजेपी की जीत के बाद सीम पत की रेस में पूर्व सीम वसंद्रा राजे, बाबा बालकनाथ, सीपी जोशी और गजेंदर सिंग शेखावत के नामों पर चर्चा हो रही थी हालंकि खबर ऐसी भी थी कि बीजेपी आलकमान नए चेहरों को मौका दे सकता है हालंकि वो कौन हो सकता है, ये अभी तक साफ नहीं है हालंकि इस बीच खबर है कि प्रदेश में सीम के साथ दो डिप्टी सीम भी हो सकते है अब परवक्षकों की नियुक्त हो चुकी है, ऐसे में अब सवाल है कि पार्टी का अगला कदम क्या होगा हालंकि प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी साफ कर चुके थे कि जो भी होगा वो विधायक दल की बैठक के बाद ही होगा सूत्रों की मानितों बीजिपी की नए प्लान के तहट तीनों परवक्षक जैपूर जाएंगी परवक्षक विधायक दल की मीटिंग में शामिल होंगे विधायकों से परवक्षक राइश शुमारी करेंगी उसके बाद दिल्ली आकर रिपोर्ट आला कमान को सौपी जाएगी जिसके बाद सीम के चहरे पर आखरी मुहर लगेगी पिछले कई दिन से बीजेपी में सीम फेस को लेकर कवायच जारी है राजिस्थान से लेकर दिल्ली तक हलचल तेज है लेकिन जिस तरीके से परवेक्षकों की नियुक्ति हो चुकी है ऐसे में उम्मीद लगाई जा सकती है कि आने वाले दो दिन में ये साफ हो जाएगा कि सीम की रेस में बाजी किसने मारी राजस्तान को लेकर भारती जनता पार्टी ने केंद्रिय परवेक्षकों का एलान कर दिया है हाला कि सीम फेस को लेकर सस्पेंज अभी भी बरकरार है लेकिन पार्टी ने अपने तीन दिगज नेताओं को केंद्रिय परवेक्षक बनाकर राजस्तान भेजा है जिसके पीछे की मुख्य वज़ा है कि निर्विवाद रूप से राजस्तान में विधाई दल की बैठक में भारती जनता पार्टी एक राय बनाए लेकिन देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये तीनों दिगजनेता इस पैशकस में सफल साबित होते हैं या नहीं और इंतिजार इस बात का भी है कि आखिरकार राजस्तान का अगला मुख्य मंत्री कौन होगा कैमरा परसन विपिन के साथ लखविर सिंग शेखावत न्यूज एटेन दिल्ली राजस्तान में पूर्ण बहुमत आने के बाद भी अभी तक सीम फेस को लेकर बीजीपी की ओर से कोई नाम सामने नहीं आया लेकिन बीजीपी ने आज तीन परविक्षक निउत कर दिये हैं और इसके बाद ही विधायक दल के बैठक होगी बीजीपी की प्रदेश रध्यक्ष सीपी जोशी दिल्ली में हैं इस दौरान उन्होंने बैठक को लेकर और सीम फेस को लेकर बड़ा बयान दिया उन्होंने कहा है कि जल्दी विधायक दल के बैठक होगी और सीम मजबूत व्यक्ती बने इसलिए मन्थंज़ारी है सीपी जोशी से बात की हमारे समवादाता लखवीर सीग में बीजेबी प्रदेश अध्यक्ष और रिचित तोड़कर सांसत सीपी जोशी बाचित के लिए मोजूद हैं सीपी जोशी साब दिल्ली आए हैं क्या मुख्य कारण मुख्य मंतरिक पद को लेकर भी कवायत तेज हैं विधायक दल की बैठक की तीथी नियत हो जाएगी उसके बाद आगे की कारवाई होगी मेरा आज आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ लोगसवा की कारवाई में भाग लेना अच्छे पहुमत के साथ मेंडेट मिला है बारतिय जंता पार्टी को जल्द सरकार का गठन भी हो जाएगा कितने उत्साइत हैं और मुख्य मंतरि किस परकार का आने वाला है क्योंकि पिछली पांस साल में काफी आरोफ लगा हैं विफलता के अशोगलो सरकार पर देखिए राजस्तान की जंता ने मोधी जी की गैरेंटी पर विश्वास किया है मैं राजस्तान की जंता का भी आभार प्रकेट करता हूँ और राजस्तान की जंता की ओर से गरीब बाईयों की ओर से माताओं बैनों की ओर से युवाओं किसान दली तादिवासी हर वर्क की ओर से आदरनी प्रधानमद्री जी का अभार प्रक्रिप करता हूँ कि उनकी आशाओं पर उन्होंने उनके विश्वास पर उनको पूरा किया और यही विश्वास अक्टूट विश्वास आदरनी मोधी जी के प्रती जो है वही गैरेंटी राजस्तान में चली है और उसी पर राज जिन्दापाटी रजस्तान के पुर्दिय शद्यक्षों चितोडगर के सांसत सीपी जोशी जो साफतोर पर कह रहे हैं कि जल्द परिवेक्षों को कि नियुक्ती होगी उसके बाद विधायक दिल की बैठक जब संचाली थोगी तो जल्द मुख्यमंत्री के चेहरे का ऐलान हो